बरेली में एक संगठन के लोगों ने गैस्ट हाउस में युवक और युवती को पकड़ लिया। युवक युवती दोनों अलग-अलग समुदाय से थे। इस पर संगठन के लोगों ने काफी देर तक युवक से पूस्ताच की। इसके बाद दोनों को छोड़ दिया गया। सोमवार को इस मामले का वीडियो वायरल हुआ तो पुलिस ने गैस्थाउस पहुँच कर मामले की जानकारी की जानकारी के मुताविक रईवार रात संगठन के लोगों को ख़वर मिली कि युवती गैर महजब के युवक के साथ जंक्सन रोड इस्तिते गैस्ट हाउस के कमरे में है इस पर संगठन के लोग गैस्ट हाउस पहुच गए उन्होंने कमरे में युवक को पकड़ लिया उसका आईडी कार्ट चेक किया युवक रेलवे का करमचारी निकला उससे काफी देर तक पूस्ताच की गई वीडियो में संगठन के लोगों की पूस्ताच से युवक डरा और सहमा हुआ दिखाई दे रहा है उसने युवती को अपनी दोस्त बताया साथ ही उसे गैस्ट हाउस लाने पर अपनी गलती भी बताई पताया जा रहा है कि युवती साजहापूर की रहने वाली है जो एक प्राइवेट कॉलिज में पढ़ती है दोनों के कमरे में पकले जाने पर काफी देर तक हंगामा होता रहा बाद में युवक और युवती वहां से चले गए मामले का वीडियो वायल हुआ तो थाना सुबासनगर पुलिस ने गेस्ट हाउस पहुँच कर जांच परताल की इंस्पेक्टर अखिलेश परधान ने बताया कि एक वीडियो सामने आया है इसकी जांच की जा रही है अगर युवक या युवती तहरीर देते हैं तो कारवा झाल